हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करें classification of risk की। risk कितने तरीके का होता है, ठीक है। फंडामेंटल investment है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो आज हम risk की कितने टाइप होता है और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे ये मेजरमेंट कैसे करते हैं इस risk का। और इससे पहले वाले अगर हमने वीडियो नहीं देखी है, रिटर्न, रिटर्न क्या होता है, रिटर्न कितने तरीके होता है, पहले आप वो वीडियो जाके जरूर देखिए। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। चलिए बिना कोई तरीके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले risk क्या होता है? risk बेसिकली यानी कि जो भी आप investment में जोखिम उठा रहे हो, कैसा जोखिम? क्या आपको लग रहा है कि यार जो रिटर्न मैं चाहता हूँ उतना ना मिला तो क्या होगा, यानी कि जो एक्चुअल रिटर्न जो आप सोच रहे हो अगर उससे वो अलग आ गया जितना आपने सोचा था, वो अलग जितना आ गया ना वही risk है। मतलब अगर आपने सोचा कि भाई मेरे को आना चाहिए पचास, अ, पंद्रह परसेंट, आ रहा है दस परसेंट रिटर्न, इसका मतलब आपने पांच परसेंट का risk लिया है, वो risk है। वो क्या है? risk. अब risk कितने तरीके का होता है? risk होता है बेसिकली दो तरीके का, एक होता है सिस्टमेटिक risk, एक होता है अनसिस्टमेटिक risk. कितने तरीके का? Systematic risk and unsystematic risk. ठीक है, सिस्टमेटिक risk क्या होता है? सिस्टमेटिक risk ऐसा risk होता है जो कि ऐसा risk जो कि पूरी फर्म, सारी फर्म्स पे इफेक्ट करता है। जितने भी पूरी मार्केट है उस मार्केट में जितनी भी कंपनीज होंगी उन सभी कंपनी पे इफेक्ट डालेगा। अगर कोई फैक्टर ऐसा चेंज हो गया जिसकी वजह से पूरी मार्केट ही डाउन पड़ गई, अब उसमें चाहे कोई भी कंपनी है, चाहे मेडिकल की कंपनी है, चाहे क्लॉथ की कंपनी है, उन सभी मार्केट पे इफेक्ट पड़ गया, उसको बोला है सिस्टमेटिक risk. ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक, एक कंपनी इफेक्ट पड़ा, बल्कि सभी कंपनी इफेक्ट पड़ा। और ये risk कैसे आता है? जनरल मार्केट कंडीशन के चेंज होने की वजह से। जैसे मार्केट में महंगाई आ गई, कंट्री में इंटरेस्ट रेट बदल गया, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट बदल गया, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट कोई बदल गया, सरकार चेंज हो गई, उसकी वजह से क्या होता है, पूरी मार्केट या तो डाउन हो जाती है या बढ़ जाती है। तो वो risk पूरी मार्केट में पड़ता है, वो ऐसा नहीं कि किसी, किसी एक स्पेसिफिक कंपनी में पड़ेगा, उसको ही सिस्टमेटिक risk बोलते हैं। तो ये बेसिकली ये इन फैक्टर में इफेक्ट पड़ता है। ये तीन तरीके का होता है बेसिकली, आप कह सकते हो market risk, interest rate risk और purchasing power risk. Market risk जैसे कि आपको पता है कि जब कोई ऐसा फैक्टर चेंज हुआ जैसे कि इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट, उसकी वजह से पूरी मार्केट ही डाउन होगी। Normally share market, share market की बात कर रहा हूं मैं, वो मार्केट डाउन होगी, वो क्या होगा? Market risk. Interest rate risk होता है ज्यादातर बॉन्ड मार्केट, बॉन्ड मार्केट, सिर्फ बॉन्ड मार्केट की बात कर रहे हैं, डिबेंचर मार्केट, डेट मार्केट बोल सकते हो उसे आप, कि जहां पर लोन मिलता है, जहां पर बंदा अगर ये बॉन्ड मार्केट बॉन्ड खरीदेगा तो उसे इंटरेस्ट मिलता है, और अगर वो इंटरेस्ट रेट डाउन हो जाता है उस पूरी बॉन्ड मार्केट में, चाहे आप कोई भी बॉन्ड खरीदो, तो उसे इंटरेस्ट रेट रिस्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंटरेस्ट रेट रिस्क। अब बॉन्ड मार्केट में डाउन कैसे हो जाएगा इंटरेस्ट रेट? बहुत सारे रीजन होते हैं, जैसे गवर्नमेंट पॉलिसी बदल गई, लोग ज्यादातर शेयर खरीदने लग गए, बॉन्ड मार्केट में कोई खरीद नहीं रहा है बॉन्ड्स, तो एकदम से क्या होगा, इंटरेस्ट रेट डाउन हो जाएगा और उसकी वजह से जो जो भी बॉन्ड खरीदेगा वहाँ जाके इंटरेस्ट उसे कम मिलेगा, तो उसे बोलते हैं इंटरेस्ट रेट रिस्क। और परचेजिंग पावर रिस्क होता है खरीदने की क्षमता आपकी कम होगी, जैसे कि ये होता है ज्यादातर इन्फ्लेशन की वजह से। अब मान लेते हैं कि कोई एक चीज एक चीज दस रुपए की है, आपके पास सौ रुपए थे, तो आप वो चीज दस आइटम खरीद पा रहे थे, लेकिन अगर वो चीज अगर मान लेते हैं बीस रुपए की हो गई है और आपकी जेब में अभी भी सौ रुपए ही है, तो क्या आप अभी दस आइटम खरीद पाओगे आप? नहीं, क्योंकि चीज महँगी होगी, तो पाँच ही आइटम खरीद पाओगे आप। इसे बोलते हैं परचेजिंग पावर रिस्क, यानी कि जब कोई प्राइस बदल जाता है, मार्केट पूरी इन्वायर पूरा इन्फ्लेशन हो जाता है, उसकी वजह से आपकी खरीदने की क्षमता घट जाती है, परचेजिंग पावर घट जाती है, पूरी परचेजिंग पावर, यानी कि सबकी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, कोई ऐसा नहीं कि कोई मेडिकल की कंज्यूमर की, जितने भी कंज्यूमर्स है उन सबकी परचेजिंग पावर घट जाती है, उसे क्या बोलते हैं? परचेजिंग पावर। समझ आ गई बात? तो मार्केट रिस्क की मतलब मार्केट शेयर मार्केट इफेक्ट पड़ता है, बॉन्ड इंटरेस्ट रेट मतलब बॉन्ड मार्केट, परचेजिंग पावर मतलब परचेजिंग पावर का सारे कंज्यूमर की घट गई सामान लेने की। अगला होता है अनसिस्टमेटिक, ये बिल्कुल उल्टा है, जैसा अभी हमने समझा सिस्टमेटिक को, बिल्कुल उससे उल्टा। कैसे उल्टा भाई? सिस्टमेटिक तो होता है कि पूरी मार्केट पे इफेक्ट डालता है, सभी पे इफेक्ट डालता है। ये होता है सभी पे इफेक्ट नहीं डालता, ये किसी एक पर्टिकुलर कंपनी पे ही इफेक्ट डालता है, उसे बोलते हैं अनसिस्टमेटिक। कोई स्पेसिफिक फर्म पे, स्पेसिफिक इंडस्ट्री पे ही फर्क पड़ता है, सब पे नहीं, सभी मार्केट पे नहीं। जैसे कि अगर प्राइसेस अगर यान के बढ़े हैं तो वो उसका इफेक्ट कहाँ पड़ेगा? टेक्सटाइल इंडस्ट्री पे पड़ेगा, ये नहीं कि पेट्रोलियम इंडस्ट्री पड़ जाएगा। बट यहाँ पर क्या होता है, चाहे कोई भी इंडस्ट्री हो सब पे पड़ेगा, क्योंकि ये जनरल मार्केट कंडीशन के चेंज होने की वजह से हो रहा है। बट यहाँ पर अगर कोई बिजनेस रिस्क, ये दो तरीके का होता है, या तो कोई बिजनेस रिस्क है उसकी वजह से शेयर का मार्केट घट गया, मतलब टेक्सटाइल इंडस्ट्री का शेयर घट गया, रिटर्न घट गया। कैसे भाई? अगर बिजनेस में सेल नहीं हो रही है, बिजनेस में कैश नहीं है, बिजनेस में पॉलिसी सही नहीं है, तो उसे बोलते हैं बिजनेस रिस्क। यानी कि अगर बिजनेस के इंटरनल फैक्टर की वजह से कंपनी के शेयर पे इफेक्ट पड़ गया, उसे बोलते हैं बिजनेस रिस्क। तो यहाँ पर सिर्फ उस कंपनी पे इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि उसकी पॉलिसी खराब थी, उसकी मैन पावर खराब थी, उसके पास कैश नहीं था, इसकी वजह से कंपनी का शेयर प्राइस घटा है। इसको बोलते हैं बिजनेस। फाइनेंशियल रिस्क होता है कंपनी के फाइनेंशियल स्ट्रक्चर की वजह से शेयर का प्राइस घट गया। कंपनी या तो डेट से पैसा उठाती है या इक्विटी से उठाती है, हाँ या ना। अब होता क्या है कि अगर डेट ज्यादा उठा लो तो इक्विटी का शेयर प्राइस घट जाता है। तो ये दिक्कत होती है फाइनेंशियल risk में। लेकिन अगर डेट ही ना लो, तब भी इक्विटी का शेयर प्राइस घटता है। ये भी इसके पीछे होता है कि डेट लेने से इक्विटी पे पैसा ज़्यादा बढ़ता है, कम डेट लेने से। अगर थोड़ा सा डेट लेते हैं ना तो टैक्स कंपनी को कम देना पड़ता है और लास्ट में जो पैसा होता है, वो इक्विटी को ज़्यादा मिलता है। क्योंकि क्या होता है कि कंपनी की कैपिटल बदल गई। मान लो कि पाँच लाख की कैपिटल थी, पहले अगर इक्विटी से ही उठा रहे थे सारा पैसा तो पाँच लाख के पाँच लाख कैपिटल बहुत सारे बंदों को बट रहा था। जैसे पाँच लाख की कैपिटल पचास हज़ार शेयर के हिसाब से भी मान लो। तो मान लेते पचास हज़ार शेयर थे इक्विटी पे। आपने लेकिन वो पैसा बांट दिया। आपने कहा कि मैं अब पाँच लाख की कैपिटल दो तरीके उठाऊँगा, डेट से भी इक्विटी से भी। अगर आपने डेट एक लाख का लिया ना और चार लाख का ही अब इक्विटी बचा तो शेयर कितने हो गए? चालीस हज़ार। अगर एक शेयर दस रुपए का था तो उसके हिसाब से कह रहा हूँ। तो अब शेयर कम हो गए तो अब कम शेयर पे ज़्यादा पैसा बढ़ेगा ना। तो इसलिए डेट देने से फ़ायदा क्या होता है कि जब शेयर शेयर जो होते हैं ना वो कम हो जाते हैं और पैसा कंपनी में ज़्यादा है तो पैसा ज़्यादा बढ़ता है। मान लो कि अगर एक लाख रुपए पहले बांटने थे मुझे पचास हज़ार शेयर पे तो भैया हर शेयर पे अगर मैं बांटूँगा, एक लाख को पचास हज़ार डिवाइड करो, कितना आ गया? हर एक बंदे को दो रुपये मिलेगा। लेकिन अगर वही अब शेयर चालीस हज़ार हो चुके हैं, एक लाख बांटना है तो कितना मिलेगा? अब हर एक बंदे को ढाई रुपए मिलेगा, ढाई रुपए। तो डेट देने से फ़ायदा भी होता है भाई, कम डेट देने से। ज़्यादा डेट लोगे तो फंस फंस जाओगे। तो ये होता है फाइनेंशियल risk. यहाँ तक पूरी बात समझ में आ चुकी है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि risk risk को मेजर कैसे करें? मेज़रमेंट कैसे होता है risk? तो देखो, risk को मेजर करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन से। या आपने बचपन में निकालना सीखा होगा, स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकलता है, बड़ा आसान है। स्टैंडर्ड डेविएशन निकलता है मीन के डेविएशन से। फॉर एग्जांपल आपके पास फिगर है दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, इन सबका मीन निकालना कैसे निकालूँगा? सबका सम करो, नंबर ऑफ़ आइटम डिवाइड कर दो। सबका सम कितना आ रहा है सर? डेढ़ सौ आएगा। नंबर ऑफ़ आइटम कितनी है सर? पाँच है, तो मीन कितना आ गया? तीस। इन सबका डेविएशन निकालते थे आप कि दस में से तीस गए माइनस बीस, बीस में तीस गए, यानी कि हर एक आइटम मीन से कितनी कितना फ़र्क है उसे बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। ये हर एक आइटम मीन से कितना डिफरेंट है, ये माइनस दस आ गया, जीरो आ गया, चालीस में दस गए दस, और ये बीस। अब लेकिन इसका आप सम करोगे जीरो ही आएगा, क्योंकि भैया आप तीस में से सबका डिफरेंस निकाल रहे हो। फिर आप क्या करते हो, इसका स्क्वायर करते थे, स्क्वायर करते थे ना, चार सौ आएगा इसका स्क्वायर, इसका सौ आएगा, इसका जीरो आएगा, इसका सौ आएगा, इसका चार सौ आएगा। फिर इसका टोटल करोगे तो कितना आ गया सर? पाँच सौ, पाँच सौ, हजार होता है, हजार पे आ गया।
फिर इस हज़ार, ये हज़ार जो है, ये एक्चुअल में स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं है। ये हज़ार रुपए को पहले आपने मीन की फॉर्म में निकालना पड़ेगा, नंबर ऑफ़ आइटम डिवाइड करना पड़ेगा, तब आएगा ये कि डेविएशन जितना भी है वो मीन, उसका, इसका मीन क्या है। तो पाँच आइटम से डिवाइड करूँगा तो इसका ना दो सौ का डेविएशन आ गया, है ना। अब ये लेकिन ये दो सौ रुपए का जो डेविएशन है मेरे भाई, यहाँ पर दिक्कत ये है, ये स्क्वायर वाली ये सारी आइटम ली थी तो उसको अंडर रूट कर दूँगा, क्योंकि क्या होता है कि जब भी कोई एक स्क्वायर है उसको हटाना है, स्क्वायर हटाना है, डिग्री हटानी है, तो क्या करता हूँ, अंडर रूट। अंडर रूट क्या होता है, one by two. Under root का मतलब होता है वन बाई टू, तो one by two multi by two कितना होगा, वन ही आएगा, टू से टू कट जाएगा। इसीलिए देखो स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला यहाँ बना हुआ है। यहाँ पर हम रिटर्न की फॉर्म में निकालेंगे कि डिफरेंट रिटर्न को देखेंगे, एवरेज से माइनस कर देंगे, उसका स्क्वायर निकालूँगा, एन से डिवाइड करूँगा, फिर अंडर रूट निकालूँगा। बन गया ना फॉर्मूला, है ना आसान, है ना आसान। ऐसे समझना, ऐसे समझना और कुछ नहीं करना, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीजें नहीं करनी है, क्योंकि अगर फॉर्मूला देख के डर रहे हो तो दिक्कत आ जाएगी। कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है कुछ चीजों को, ऐसे समझना है जो मीन आपने सीखा था, स्टैंडर्ड डेविएशन सीखा था, वही समझना है। तो अंडर रूट निकालना है उसको, मीन स्टैंडर्ड डेविएशन को बोलते हैं सिग्मा, ठीक है, उससे उससे डिनोट करते हैं। तो आर आई का मतलब आईथ रिटर्न, जितने भी रिटर्न है उससे उसको देंगे, एवरेज से माइनस करेंगे और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन डिवाइड कर देंगे, ठीक है। सिग्मा यानी कि टोटल कर देंगे, जैसे मैंने यहाँ पर करा टोटल हजार रुपया, ठीक है। क्वेश्चन समझते हैं क्वेश्चन के थ्रू, क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं। जैसे कि आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये निकालना है आपको यहाँ से स्टैंडर्ड डेविएशन, तो ईयर 2016, 17, 18, 19, 20, ठीक है। उसके बाद रिटर्न, अब रिटर्न है, रिटर्न परसेंटेज देखो कितनी तरह के, 10, 12, 15, 18, 20, ठीक है। इसका मीन निकालो, इसका मीन निकालो कितना आएगा, रिटर्न एवरेज निकालो तो कितना आएगा, इस पहले से सम करो, एक आ, करोगे तो कितना आएगा, 30, 20, 50, 75 आएगा। तो इसका ये सम आ गया, टोटल आ गया। तो अब आपको इसका रिटर्न एवरेज निकालो, पहले आप रिटर्न का एवरेज, तो आपका रिटर्न का एवरेज निकालूँगा तो 75 divide by number of item कितनी है, 5, तो 15% आ गया। इसका मतलब ये मीन है। अब आपको क्या निकालना है, इसमें से डेविएशन निकालनी है। तो return R I minus R average, यही तो था ना। आर आई का मतलब आई वन ये है, आई टू ये है, ऐसे तो निकालो। 10 में से 15 गए माइनस पाँच, माइनस तीन, जीरो, अठारह में से 15 गए तीन और पाँच।
अब आपको क्या करना है, जैसे मैंने पीछे बताया, आपको स्क्वायर करना है। करो स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर पच्चीस, थ्री का स्क्वायर नाइन, जीरो का स्क्वायर जीरो, थ्री का स्क्वायर नाइन, इसका ट्वेंटी फाइव। इनका सम करना है, करो करो सम। सर इसका सम करोगे तो फोर, फिफ्टी है और ये एटीन है, सिक्सटी एट आ गया, सिक्सटी एट आ गया, यही आ गया, बस हो गया काम। तो इसका मतलब सिक्सटी एट आ चुका है, तो हो गया काम। अब आपको वही निकालना है, sigma I is equal to one, N is equal to, N क्या है फाइव, इन सब का सिग्मा कर लिया ना मैंने सिक्सटी एट, सिग्मा वाला सम कर लिया मैंने, सम कर लिया है, वही मैं पहले फॉर्मूला लिख रहा हूँ, R I minus R average का स्क्वायर डिवाइड बाय एन। ये ध्यान रखना, ये पूरा है, ठीक है, ये है ऐसा एन, क्योंकि मैंने यहाँ पर पहले एन नहीं, एन से पहले डिवाइड नहीं किया, साथ ही साथ कर दूंगा। या तो पहले आप एन से डिवाइड कर दो, उसके बाद सीधा फॉर्मूला रख दो, मैं सीधा ही कर रहा हूँ साफ साफ। इसका स्क्वायर मुझे पता है सिक्सटी एट है, इसका सम कितना है सिक्सटी एट, पर एन क्या है सर, एन क्या है, एन फाइव है, निकालो sixty eight divide by five कितना होता है, उसका अंडर रूट निकालना पड़ेगा। ये कैलकुलेटर से होगा, ये कैलकुलेटर से ही होगा क्योंकि ऐसे नहीं निकाल सकते आप। Sixty eight by five thirteen point six आएगा। थर्टीन पॉइंट सिक्स का अंडर रूट कैसे निकालोगे भाई, अब निकालना पड़ेगा आपको अंडर रूट से, कैलकुलेटर से निकालना पड़ेगा। तो ये आ गया three point six eight percent, यही आपका आंसर बनेगा। समझ आ रही बात, क्लियर हो गया? बिल्कुल वही स्टैंडर्ड डेविएशन तरीका है। अगर आपने स्टैटिस्टिक्स पढ़ी है थोड़ी बहुत ही तो, नहीं पढ़ी है तो आप सीख लो, ऐसे निकालना। अगला बस अगला क्या है, दूसरा तरीका भी होता है रिस्क को मेजर करने का, उसमें फर्क ये है कि बस प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आ सकता है। कई बार, कई बार क्या होता है कि एक्सपेक्टेड रिटर्न से आप निकालते हो, ये जो रिटर्न में से एवरेज माइनस करोगे एक्सपेक्टेड होगा, और उसके बाद प्रोबेबिलिटी कितनी होगी उससे मल्टीप्लाई कर दोगे। अब ये तरीका मैंने आपको पिछली वीडियो, उसमें मैंने आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना सिखाया था, उसमें बताया हुआ है, वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, पहले वो वीडियो जरूर देख लेना जाके। बस ये तरीका है, ये फॉर्मूला में पी आई मल्टीप्लाई करना है और कुछ नहीं करना। यहां पर एन से भी डिवाइड नहीं करना, क्योंकि यहां पर हम एवरेज नहीं निकालते। ये लिखा हुआ तो एवरेज है, बट ये एवरेज होता नहीं। देखो कैसे निकालते हैं, ध्यान से समझना, ये फॉर्मूला ध्यान से समझना, ये क्या है, ये देखो, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है। इसमें बेसिकली पिछले साल की रिटर्न नहीं दे रखी है, इसमें दे रखा है कि अगर हमारे कंट्री में इकोनॉमिक कंडीशन ये वाली रही तो उसके रिटर्न क्या होंगे, गुड हो तो इतने रिटर्न है, नॉर्मल हो तो इतना रिटर्न आएगा, बैड है तो इतने, और उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है कि गुड होने के चांसेस तीस परसेंट है, उसके हिसाब से निकालेंगे। देखो कैसे, मेरे साथ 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 करना है आपने, एक एक चीज बेहतर देके समझ में आएगी। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए, मेरा मेन मुद्दा यही है, ठीक है। यहाँ गुड, नॉर्मल और बैड, यहां लिखे गए रिटर्न। अब देखो रिटर्न कितना परसेंटेज है, रिटर्न परसेंटेज कितना है? देखो यहाँ पर बीस परसेंट है, यहाँ पंद्रह है और यहाँ दस है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रोबेबिलिटी देखनी है उसकी। प्रोबेबिलिटी दे रखी है ना सर, इसके पॉइंट थ्री है, तीस परसेंट है, इसके चालीस परसेंट है, इसके तीस। देखो इसका सम हमेशा वन ही आएगा प्रोबेबिलिटी का, मतलब टोटल हंड्रेड परसेंट चांसेस में से आपने प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूट कर दी, इसे बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, कि बीस परसेंट आने के तीस परसेंट चांस है, बीस परसेंट आने के तीस परसेंट चांस है। तो इसका मतलब इसको अगर मैं आर आई मान लेता हूँ, इसको पी आई मान लेता हूँ, इसके यानी कि मेरे को रिटर्न आएगा कितना गुड में, बीस परसेंट तो तब आएगा जब गुड हंड्रेड परसेंट हो, यानी कि गुड ही कंडीशन होगी तो बीस परसेंट आएगा। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि गुड कंडीशन तीस परसेंट होने के चांस है, तो रिटर्न भी तो तीस परसेंट आएगा ना, बीस का, बीस का तीस परसेंट ही आएगा इसका मतलब, तो बीस को तीस से मल्टीप्लाई कर दूंगा तीस परसेंट से, तो छह परसेंट आएगा। क्लियर? पंद्रह परसेंट तब आएगा रिटर्न जब नॉर्मल कंडीशन पूरी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। बट मैं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट नहीं होगी, चालीस परसेंट होगी, तो पंद्रह का चालीस परसेंट करना पड़ेगा, छह आएगा। दस का तीस परसेंट करना पड़ेगा, तीन आएगा। अब देखो टोटल कितना आ गया, क्योंकि ये तो तीस परसेंट रिटर्न आएगा तो छह परसेंट आएगा, तीस परसेंट चांस है प्रोबेबिलिटी तब छह परसेंट है। मुझे यह निकालना है कि हंड्रेड परसेंट जब चांस होगा तो रिटर्न कितना आएगा, तो छह छह बारह पंद्रह, यानी कि पंद्रह परसेंट रिटर्न आएगा, जिसमें से छह परसेंट आने के चांसेस गुड में है, छह में इतने हैं, तो टोटल मिला के पंद्रह परसेंट आएगा। यही निकालना था, इसी को बोलते हैं एक्सपेक्टेड रिटर्न। ये जो रिटर्न एवरेज है, यहां पर एवरेज नहीं निकाला मैंने, यहां पर मैंने क्या निकाला, एक्सपेक्टेड, मुझे पिछले साल का नहीं पता था, तो रिटर्न एवरेज ही यहां पर क्या बोलूंगा मैं, पंद्रह परसेंट। तो अब यहां से मैं निकालूंगा R I minus R average, जो निकालूंगा वो कैसे निकालूंगा, पंद्रह परसेंट। कि पहले गुड में बीस परसेंट आना था, लेकिन अगर उसका एक्सपेक्टेड पंद्रह परसेंट है तो बीस में से पंद्रह गए, डेविएशन कितना आ रहा है, पांच का। पंद्रह परसेंट और एवरेज यानी कि एक्सपेक्टेड कितना है, पंद्रह, तो जीरो, दस में से पंद्रह गए माइनस, ये आ गया आर आई माइनस एवरेज। इसका फिर क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, तो यहां भी वही करेंगे, कुछ ज्यादा कोई फर्क थोड़ी है, स्क्वायर ही करेंगे। करो स्क्वायर, पांच का स्क्वायर पच्चीस, इसका जीरो, इसका पच्चीस। अब आपका टोटल नहीं करना, ये ध्यान रख लेना। क्यों? क्योंकि ये आपने पांच निकाला तो है, बीस में से पंद्रह माइनस करके पांच निकाल दिया, बट मेरे भाई बीस परसेंट आने के चांसेस तीस परसेंट है, वो तो देखा ही नहीं, तो पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करो उसको, यानी कि पी आई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये जो आपने स्क्वायर निकाला है ना, ये जो R I minus R average का स्क्वायर निकाला है, उसको आपको मल्टीप्लाई कैसे करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी से, जो कि हमने नहीं किया था, अब करेंगे।
तो पी आई से मल्टीप्लाई करूँगा, क्योंकि 25 का डेविएशन एक्चुअल में आने के चांसेस 30 परसेंट ही है। तो 25 का 30 परसेंट सेवन पॉइंट फाइव, ज़ीरो का 40 परसेंट ज़ीरो, पच्चीस का तीस percent again seven point five. इसका टोटल करो, इसका टोटल पंद्रह आ रहा है, आएगा वही, लेकिन आपको करना तो है ना, आज ज़रूरी नहीं कि आएगा वही, क्योंकि यहाँ पर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा हो रखा है तो आ गया पंद्रह ही, बट ये ध्यान रखना कि ऐसे ही करना है आपको, निकालना ऐसे ही है। तो ये आ चुका है। अब फॉर्मूला पुट करो, lambda sorry sigma, sigma R I is equal to one, N is equal to, जैसे कि पीछे एक फॉर्मूला था बिल्कुल वैसे ही कर रहा हूं मैं। एन, एन क्या है, एन कुछ नहीं है मेरा, एन वैसे थ्री है मेरा वैसे यहाँ पर, क्योंकि N number of item three है, लेकिन मेरे भाई यहाँ पर मैंने एवरेज निकाला नहीं है तो एन नहीं भी लिखोगे तब भी चलेगा, वैसे लिख लो तीन है। सिग्मा निकालूंगा P I R I minus R average का स्क्वायर, डिवाइड, डिवाइड कुछ नहीं करना इसमें, ये ध्यान रखना, ये ही तो, यही तो बताना है मैंने आपको, डिवाइड नहीं करना। जो आ गया ना पंद्रह, पंद्रह आया ना टोटल करके, यहाँ पर देखो पंद्रह ही आया ना टोटल, पी आई पंद्रह आया, बस पंद्रह का अंडर रूट निकालना, पंद्रह का अंडर रूट निकालना, डिवाइड नहीं करना। क्यों नहीं करना अभी बताता हूँ दोबारा से, पहले निकालो पंद्रह का अंडर रूट कितना होता है, ये कैलकुलेट करना पड़ेगा, three point eight seven percent आएगा। जी हाँ, अब डिवाइड क्यों नहीं करा मेरे भाई, डिवाइड तब करता मैं जब मैंने यहां पर एक्सपेक्टेड रिटर्न भी डिवाइड करके निकालता। क्या मैंने यहां पर पंद्रह परसेंट तीन से डिवाइड करके निकाला है नंबर ऑफ आइटम से? नहीं, तो यहां भी डिवाइड क्यों करूंगा मेरे भाई? डिवाइड तब करना होता है यहां पर जब मैंने एवरेज भी डिवाइड करके निकालो, क्योंकि एवरेज निकलता है नंबर ऑफ आइटम से डिवाइड करके। जैसे मैंने 75 है, 75 मैंने 75 से माइनस नहीं करा हर एक को, मैंने 75 को डिवाइड करा था, देखो पीछे पांच से, फिर पंद्रह आया, फिर पंद्रह से मैंने डेविएशन निकाला। अब हुआ क्या कि ये आपका 68 आया था, तो 68 एक्चुअली में ये डेविएशन इसका एक्चुअल में निकालने के लिए इसका मीन निकालना पड़ा, क्योंकि हर एक में मैं मीन निकाला था, ये नंबर हर एक में मीन था, तो 68 को 5 से डिवाइड करा, फिर आया मीन, अब उसका डेविएशन आ गया, डेविएशन का मीन है, मतलब ये डेविएशन का भी मीन निकाला तब आया, उसका अंडर रूट लिया। बट यहां पर ऐसा नहीं करना था, क्योंकि यहां पर मैंने एक्चुअली में एक्सपेक्टेड रिटर्न मैंने किसी को डिवाइड करके नहीं निकाला, ये प्रोबेबिलिटी के बेस पे निकाला है, तो यही से डिवाइड हो गया, समझ लो बस बीस का तीस परसेंट हो गया तो यही डिवाइड हो गया बस, इसलिए आपने टोटल करा पंद्रह आ गया, आपने पंद्रह से पंद्रह से माइनस कर दिया, काम हो गया बस, प्रोबेबिलिटी आ गई ना यहाँ पर, तो इसलिए आपको कोई एन से डिवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ी, वो बेसिकली प्रोबेबिलिटी से ही उसका इफेक्ट हो गया, वो बीस परसेंट अपने आप घट के छह परसेंट हो गया, एक तरह का समझ लो डिवाइड ही हो गया वो, और क्या हुआ, कम हो गया ना, डिवाइड हो गई उसकी वैल्यू, ये चीज है। इसमें एन नहीं आएगा क्योंकि आपने एवरेज नहीं निकाला है, एक्सपेक्टेड से था। उम्मीद करता हूँ अच्छे से आपको समझ आएगा। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much, all the best. मिलते हैं अगली वीडियो में।